Welcome back to my YouTube channel. तो आज हम सीखने वाले हैं कलर थ्योरी सीरीज़ में कि कॉम्प्लीमेंट्री कलर क्या होते हैं और आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हम उनका यूज़ हम eyemakeup में कैसे करते हैं, ठीक है, और किस किस जगह पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे आज मैं आपको सारा क्लियर बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स क्या होते हैं मैं आपको इसमें दिखाती हूँ कार्ड में। सकते हैं कि ये जो एरो बना है इसमें लिखा है कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो एरो जिधर भी होगा उसके सामने उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर होगा। जैसे वॉयलेट का कॉम्प्लीमेंट्री कलर क्या है, येलो। इससे मैं आपको एक चीज़ और बताती हूँ, जैसे कॉम्प्लीमेंट्री कलर का यूज़ हम के किन किन चीज़ों में करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ स्किन प्रॉब्लम में। अगर आपकी स्किन में कोई आ, कुछ ऐसा दाग है या कहीं कभी-कभी चोट लग जाती है, नीला पड़ जाता है, या वॉयलेट कलर का अगर कुछ आपको दाग वाग सा पड़ गया है तो आप उसमें येलो कलर का कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं। आप ये यूज़ करेंगे वो प्रॉब्लम हाइड हो जाएगी, क्योंकि ये कलर काटता है एक दूसरे को, ठीक है। अगर आप, आप मिला के देखिएगा, आप वॉयलेट कलर में अगर येलो कलर मिलाएंगे तो ये ब्राउन कलर आएगा, ठीक है। तो ये आपकी लगभग लगभग मतलब स्किन कलर के बराबर ही ला देता है। फिर आप इसके ऊपर फाउंडेशन लगाएंगे तो वो प्रॉब्लम आपको दिखेगी ही नहीं। इसी तरह हम इसे थोड़ा सा घुमाएंगे तो अब आता है रेड कलर, ठीक है। आप रेड कलर देख सकते हैं। रेड के सामने कौन सा है, ग्रीन कलर, ठीक है। अगर आपको कोई रेड कलर मतलब पिंपल है या रेड कलर के कुछ दाने दाने कभी निकल आते हैं बहुत सारे, तो आप उसको ग्रीन कलर से हाइड कर सकते हैं, ठीक है। आप ग्रीन कलर का कंसीलर अगर मुंह करेक्टर मुंह पे लगाएंगे तो वो आपके उस प्रॉब्लम को हाइड कर देगा, ठीक है। इस तरीके से हम जो ये सारे कलर्स हैं इनके सारे कॉम्प्लीमेंट्री कलर का यूज़ इस तरीके से करते हैं, ठीक है, स्किन प्रॉब्लम हाइड करने पे, हाइड करने के लिए, और eyemakeup के लिए अलग है, ठीक है। तो मैंने ये बनाया है कार्ड, तो इसमें आप देख सकते हैं जो जिसके अपोजिट होगा वही उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर है। जैसे रेड के अपोजिट आ रहा है ग्रीन, ऑरेंज के blue, yellow sorry red orange के ब्लू आ रहा है, और ऑरेंज के पर्पल, इसी मतलब ये थोड़ा ब्लू वॉयलेट है और येलो के पर्पल आ रहा है, ठीक है, वॉयलेट कलर आ रहा है। I hope आपको सभी को समझ में आ चुका होगा ये चीज़। तो I hope आपको ये कॉम्प्लीमेंट्री कलर क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं हुआ तो अभी मैं आपको आगे और अच्छे समझाऊंगी बाकी चीज़ें, तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएंगी। ओके, तो मैंने यहाँ थोड़ा सा eyemakeup के लिए ये एक बना के रखा है, आपको थोड़ा सा समझ में आएगा eye makeup complementary colour you complementary colour का यूज़ करके हम कैसे आई Makeup कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ज़रूरी नहीं है जो कलर मैंने लिए हों वही कलर आप लें। इसमें जैसे मैंने रेड और ग्रीन लिया, आप ये रेड ग्रीन यूज़ करेंगे, मैंने ये पेपर में बनाया है तो थोड़ा ठीक भी लग रहा है, आंखों में ये ठीक नहीं लगेगा आई Makeup करते टाइम। लेकिन मेरे बताने का मतलब ये है कि आप ये जो रेड कलर है, इसके जो ये टिंट है, टोन है, शेड है, जो मैंने आपको बना के दिखाए थे, जैसे आप इसमें देख सकते हैं, ये जो रेड कलर है ये इसका टिंट है, ये टोन है, ये शेड है। तो ये मैंने, आप कोई भी इसमें से इसका रेड का टिंट कलर ले सकते हैं और फिर इसको या तो हम ग्रीन के टिंट के साथ कर सकते हैं या शेड के साथ कर सकते हैं या फिर हम टोन के साथ कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं इसका, ठीक है। जैसे इसमें आप, मैं आपको दूसरा देती हूँ एग्जांपल, जैसे इसमें देखिए आप, ये येलो और वॉयलेट कलर का है, ठीक है। तो इसमें हम इनर कॉर्नर पे या तो मैं येलो यूज कर सकती हूँ और आउटर पे ये पर्पल यूज़ कर सकती हूँ टिंट में, मतलब, या फिर मैं ये टिंट इसका यूज़ कर सकती हूँ और इसका भी येलो का आप टिंट यूज़ कर सकते हो। जो भी आपको सही लगे आप तीनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, टिंट, टोन, शेड इसका। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो मैं और अच्छे से आगे समझा रही हूँ, फिर हो सकता है आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो आपको आई होप शायद आई Makeup का थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। इसी तरीके से मैंने बाकी के कुछ बनाए हैं थोड़ा आपको समझाने के लिए। मैंने ओरिजिनल कलर इसलिए लिए हैं ताकि आपको थोड़ा समझ में आ सके। फिर टिंट टोन तो मैं आपको समझा चुकी हूँ, अगर आपको नहीं समझ में आया, टिंट टोन शेड आपको नहीं पता तो आप मेरे पहले की वीडियोस देख सकते हैं, उसमें आपको समझ में आ जाएगा टिंट टोन शेड क्या होते हैं, ठीक है। तो जैसे आप मान लीजिए ऑरेंज है, इसमें आप देख रहे हैं, तो ऑरेंज का मैं कोई भी, ये जैसे ये टिंट है, ये टोन है, ये शेड है इसका, तो अब जैसे मैंने इसको आ, इसके अपोजिट कॉम्प्लीमेंट्री कलर में क्या आएगा, मैं आपको इसमें थोड़ा सा इससे दिखाती हूँ, आपको एरो समझ में आएगा। जैसे ये ऑरेंज है, ऑरेंज की कॉम्प्लीमेंट्री कलर जा रहा है, ये आ रहा है यहाँ पे ब्लू कलर, ओके, ये ब्लू कलर आ रहा है। आप मान लीजिए आप इसमें ब्लू, आप आपने ब्लू का ये टिंट ले लिया, ठीक है, ब्लू का आपने ये टिंट ले लिया, ये आपको दिख रहा है, और आप इसमें साइड में आप आउटर कॉर्नर पे आप ये ब्राउन कलर कर सकते हैं, ऑरेंज का आप शेड कर सकते हैं। तो ये आई Makeup बहुत ही प्यारा लगेगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आप जितना प्रैक्टिस करेंगे आपको डाउट और क्लियर होंगे। तो मैं बोलूँगी आप एक बार थोड़ा किसी भी पेपर पे या अपनी आइज़ के ऊपर आप ये खुद Makeup ट्राई करके देखिए तो आपको समझ में आएगा। क्योंकि हम जब Makeup करने जाते हैं ना तो हमें सब समझ में आ जाता है। ज़्यादातर मैं जब सीख रही थी तब मुझे भी यही प्रॉब्लम आती थी, समझ में नहीं आता था हम आई कलर Eyemakeup में हम कौन से कलर यूज़ करें, कौन सा कलर अच्छा जाएगा। लेकिन जब आप कलर थ्योरी पढ़ेंगे, अच्छे से उसे समझेंगे, तो आपका एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा, आपको समझ में आएगा कि किसका यूज कहाँ पे हमें कैसे करना है, ठीक है। और इसी से हम कई कई कलर बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसमें मैंने टिंट ले लिया, कभी ग्रीन का टोन ले लिया, या कभी टिंट लिया, कभी शेड ले लिया, कभी रेड का मैंने टोन ले लिया और ग्रीन का शेड ले लिया, ठीक है। इस तरीके से आप कई कलर बना सकते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको थोड़ा बताती हूँ हम स्किन प्रॉब्लम में कॉम ये कॉम्प्लीमेंट्री कलर का हम यूज़ क्यों करेंगे। मतलब कलर थ्योरी में हम जो भी पढ़ा रहे हैं ना, उसमें अभी आप ये तो थ्योरी पढ़ रहे हैं, आपको थोड़ी बोरिंग लगेगी, लेकिन इसके यूज़ आपको आगे समझ में आएंगे, आपको हर एक चीज़ समझ में आएगी, अच्छा ये हमने क्यों पढ़ी, किस लिए पढ़ी, तो हर एक चीज़ का आपको बराबर यूज़ समझ में आएगा। तो आप ये देख सकते हैं, ये है कैरेक्टर पैलेट मेरी। तो आप इसमें होता है कलर करेक्शन, ठीक है। इसका काम होता है मेनली कलर कलर करेक्शन करने का, आपकी स्किन में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हाइड करने का, ठीक है। तो जैसे आप इसमें देख सकते हैं ना, आपको ये दिख रहा होगा ग्रीन है, वॉयलेट है, येलो है, वाइट है, ये सब क्यों है, येलो है, ठीक है। ये तो इस साइड जो है ये सारे कंसीलर हैं, ओके। इस साइड जो है ये हमारे कैरेक्टर हैं कि हमें करेक्ट कैसे करना है स्किन प्रॉब्लम्स को, ठीक है। तो अब जैसे किसी के रेड, हमने कलर थ्योरी में पढ़ा था कि रेड के अपोजिट जो हमारा कलर होता है कॉम्प्लीमेंट्री कलर, वो होता है ग्रीन। अगर हमें कोई भी रेड प्रॉब्लम है, किसी को पिंपल हो सकते हैं शादी वाले दिन, तो मान लीजिए वो फाउंडेशन से वो हाइड नहीं होती प्रॉब्लम। जैसे अब मान लीजिए आप किसी को जैसे ब्राउन कलर है, डार्क डार्क सर्कल है जो नॉर्मली आजकल सबको ही होते हैं, अगर हमें वो प्रॉब्लम हाइड करनी है तो हमें पता होना चाहिए कि हमें किस कंसीलर का यूज़ करना है, ठीक है। तो बेसिकली इसलिए हम कलर थ्योरी पढ़ते हैं ताकि हमें हर एक चीज़ समझ में आ सके। तो ठीक है, अब मैं आपको ये डिटेल में बताती हूँ हर एक कैरेक्टर का यूज़ हम किस स्किन प्रॉब्लम में करेंगे, ओके। तो ये जो आप ऑरेंज कैरेक्टर देख रहे हैं, इसका यूज हम डार्क सर्कल हाइड करने में करते हैं, ठीक है। ये आपकी स्किन में ब्लेंड हो जाएगा और जब आप इसमें कंसीलर यूज करेंगे ना तो वो पूरा आपका स्किन का कलर आ जाएगा उसमें, ओके। फिर उसके बाद हमारा है ग्रीन। ग्रीन कलर का जो होता है करेक्शन, वो हम करते हैं रेड कलर की अगर हमें कोई प्रॉब्लम है, हमें कोई पिंपल है या कोई, तो हम इस पर ग्रीन कलर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब आता है ग्रीन, अब हम यूज़ करते हैं येलो कलर, ठीक है। येलो कलर ज़्यादातर होता है जो हमें वॉयलेट कलर, मतलब जैसे आपको कोई ब्लूइश सा थोड़ा सा, जैसे कभी-कभी हमें चोट लग जाती है, ठीक है, तो आप देखते हैं कभी-कभी थोड़ा सा डार्क नीला कलर पड़ जाता है थोड़ा सा हमें जब चोट लग जाती है हाथ में या कहीं पैर में, या कोई भी प्रॉब्लम होती है स्किन में, कई प्रॉब्लम्स होती हैं, अगर किसी को है तो हम उसको इस तरीके से हाइड कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो थोड़ा समझ में आया होगा, थोड़ा हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको कुछ और भी डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके डाउट क्लियर करूँगी आगे वीडियो में। तो नई नई चीज़ें सीखने के लिए बने रहें मेरे साथ और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much.